नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे B-T curve की। B-T curve का मतलब होता है bath tub curve. आपके पास मशीनों के लिए हम लोग इसको यूज करते हैं। एक तरह का ये आपका पास ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन का चार्ट होता है, जो बेसिकली कोई भी आपके पास पार्ट है, कोई भी थिंग है, उसका कहाँ से आपके पास फेल्योर रेट स्टार्ट होता है या कहाँ से आपके पास वो थिंग स्टार्ट होती है और आपके पास मैक्सिमम वो कहाँ तक जाती है। तो उसके लिए यहाँ पे आपका एक फिगर भी बनाया हुआ है दोस्तों। एक साइड आपके पास होता है रेट ऑफ फेल्योर और दूसरी साइड होता है आपके पास टाइम। रेट ऑफ फेल्योर कितना रहा और कितने टाइम के हिसाब से, तो आपका ये जो नहाने का जो आपका टब होता है उस तरह का एक कर्व रहता है। उस तरह के कर्व के अकॉर्डिंग इसमें बताया गया है कि किस तरह से फेल्योर रेट आपका बढ़ता हुआ चला जाता है जब कोई कंपोनेंट, जब कोई थिंग आपके पास वो पुरानी होती चली जाती है। जैसे सबसे पहला आपके पास decreasing failure rate. Failure rate decreasing कब होगा? जब आपके पास स्टार्टिंग कोई स्टेज होती है, अर्ली कोई स्टेज होती है, तो उस समय अर्ली स्टेज में आपके पास फेल्योर रेट किस तरह का होता है। तो उसमें आपके पास टाइम के हिसाब से हम लोग बात करें तो उसमें आपका जो फेल्योर रेट है वो आपका कम रहता है। क्योंकि आपके पास कम क्यों रहता है? मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं कोई नई गाड़ी लेके आए और जब तक उसकी सर्विसिंग नहीं करवाई हमने तो उसमें आपके पास वो चले तो गई गाड़ी, लेकिन उसमें कुछ चांसेस भी होते हैं फेल्योर रेट होने के। फेल्योर रेट होने के चांसेस किस हिसाब से हो सकते हैं आपके पास? हो सकता है कोई डिजाइन की प्रॉब्लम हो, हो सकता है आपके पास कोई असेंबली की प्रॉब्लम हो, तो केवल वही चांस रहेगा, लेकिन फिर भी फेल्योर रेट आपके पास क्या रहेगा, उसमें कम रहेगा, डिक्रीज रहेगा, बहुत ही कम रहेगा। फिर आपके पास मान लीजिए गाड़ी की आपने पहली दूसरी सर्विस करवा ली, तो एक दो जब सर्विस हो चुकी है तो आपके पास फेल्योर रेट बिल्कुल कांस्टेंट हो जाता है उस दौरान, उस पीरियड के दौरान। और उसके बाद जब वो कंटिन्यूअसली आगे रन करती चली जाती है तो आपका जो फेल्योर रेट है वो बहुत ही कम चांसेस रहते हैं। इसीलिए आपका ये कर्व दिखाया हुआ है। और जो तीसरा है लास्ट, जब वो व्हीकल आपके पास पुराना होता चला गया, या कोई कंपोनेंट की बात कर रहे हैं, कोई मशीन की बात कर रहे हैं, तो मशीन जब आपके पास वो पुरानी होती चली गई तो आपके पास उसका फेल्योर रेट क्या होता चला जाएगा, वो कंटिन्यूअसली बढ़ता हुआ चला जाएगा। नीचे भी आपके पास दिखाया हुआ है इन्फेंट फेल्योर। इन्फेंट फेल्योर का मतलब होता है अर्ली फेल्योर। अर्ली फेल्योर में क्या रहेगा, टाइम के हिसाब से आपके पास फेल्योर रेट आपका कम होता जाएगा, कम ही रहेगा सॉरी। दूसरा जो आपके पास constant random failure. Constant random failure में आपके पास क्या रहेगा, फेल्योर रेट आपका बिल्कुल कांस्टेंट रहेगा, लेकिन रैंडमली हो सकता है नेचुरल कोई प्रॉब्लम आ जाए, उसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। और जो तीसरा कर्व है जिसमें आपके पास पुराना पुरानी मशीन होती चली गई और उसमें पार्ट्स आपके पास वियर आउट होते चले गए, घिसते चले गए, खराब होते चले गए, तो फेल्योर रेट आपका क्या होता चला जाएगा, बढ़ता हुआ चला जाएगा। ये जैसे नीचे दिए हुए हैं दोस्तों डिक्रीजिंग फेल्योर रेट, जो कि आपके पास मैंने बताया था अर्ली फेल्योर होता है। अर्ली फेल्योर आपके पास किसी भी कारण से हो सकता है। अर्ली फेल्योर आपके पास हो सकता है डिजाइन के डिफेक्ट की वजह से हो सकता है। अर्ली फेल्योर हो सकता है आपके पास मैन्युफैक्चरिंग के डिफेक्ट की वजह से हो सकता है। अर्ली फेल्योर आपके पास इंस्टॉलेशन की वजह से हो सकता है, प्रॉपर इंस्टॉलेशन नहीं हुआ, प्रॉपर उसकी मैन्युफैक्चरिंग नहीं हुई थी, डिजाइन में स्टार्टिंग में कोई डिफेक्ट था, तो इस कारण से आपके पास वो अर्ली फेल्योर हो सकता है दोस्तों।
आपके पास जो कांस्टेंट फेल्योर रेट है, उस कांस्टेंट फेल्योर रेट में आपके पास क्या होता है, कोई चीज रैंडमली फेल्योर हो सकती है। तो रैंडमली किस तरह से उस चीज को आप लोग फेल्योर समझोगे, अचानक से कोई प्रॉब्लम आ गई, अचानक से कोई मतलब रैंडम कोई प्रॉब्लम आ गई, मशीन चल रही थी चलते चलते खराब हो गई, गाड़ी चल रही थी गाड़ी चलते चलते खराब हो गई, that is the random problem. दूसरी जो प्रॉब्लम है नेचुरल प्रॉब्लम, कि नेचुरली कोई भी आई, नेचुरली कोई भी दिक्कत, जैसे अभी हमने बात की थी कि मशीन चलते चलते आपके पास खराब हो गई, that is the natural problem, उसमें आप लोग कुछ कर भी नहीं सकते। Last is the increasing failure rate. Increasing failure rate ऊपर हमने फिगर में यहाँ पे बात की थी कि it is the wear out failure या इंक्रीजिंग फेल्योर रेट। और इंक्रीजिंग फेल्योर रेट किस वजह से हो सकता है, एज हो चुकी है, एज का मतलब मशीन काफी पुरानी हो चुकी है, मशीन के जो पार्ट्स हैं उसमें वियरिंग एंड टीयरिंग हो चुकी है, तो इस कारण से आपके पास ये प्रॉब्लम्स आती हैं। तो पहला आपके पास क्या है, कोई डिजाइन की प्रॉब्लम हो गई, ये कर्व जो दिख रहा है आपके पास, या फिर आपके पास इसमें बात करें कि आपके कोई मैन्युफैक्चरिंग का डिफेक्ट हो गया, या फिर बात करें कोई इंस्टॉलेशन की कोई डिफेक्ट हो गई, या कोई असेंबली की प्रॉब्लम थी, तो इस कारण से आपके पास फेल्योर रेट होने के चांसेस होते हैं। अदरवाइज इस कंडीशन में आपके पास वो फेल्योर रेट क्या रहेगा, कम रहेगा, क्योंकि यहाँ पे नई मशीन है, नई चीज है, नई गाड़ी है, यहाँ पे आपके पास वो कांस्टेंट रहेगा और यहाँ पे आपके पास पुरानी होने के बाद वो घिसता हुआ चला जाएगा। तो इस तरह से आपके पास ये प्रॉब्लम होने के चांसेस रहते हैं। अगर इसमें देखेंगे दोस्तों तो ये लिखा भी हुआ है कि it is a curve used for the reliability purpose in organisation. कोई भी ऑर्गेनाइजेशन उसमें ये हम लोग ग्राफ किस पर्पज से बनाते हैं, ये जो कर्व है, ये जो ग्राफिंग आपके पास, ये किस पर्पज से बनाते हैं कि ताकि हमें ये कंफर्म पता रहे कि कितने टाइम तक वो आपके पास चल चुका है, कितना आपके पास उसमें वियर एंड टीयरिंग की कंडीशन हो चुकी है या अभी कॉन्स्टेंट पीरियड है। तो इन चीजों को देखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं। It finds early constant and constant wear and failure graphically. तो ग्राफिकली इन चीजों को हम लोग देखते हैं, इन सभी चीजों को। तो ये एक बहुत ही अच्छा कर्व है जिससे हम लोग मशीन की जो जो कंडीशन है उसके बारे में हम लोगों को कंटिन्यूअसली पता रहता है। तो ये दोस्तों था आपके पास B T curve. Exam point of view से bath tub curve बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। Thank you दोस्तों।